हरेर महादेव घरगर महादेव की गुंच आर्थ सावे तहसिल के अजनोद गाव में रही जहां कॉंग्रेस द्वारा शिवलिंग वितरिंग का एकरिम आज़ित किया गया जहां कॉंग्रेसिव ने घरगर पहुच कर शिवलिंग वित्रत किये कॉंग्रेस ने ता सावर या पठील ने बताया कि सावन मास ने बड़ी संख्या में लोग कावड़ी आतर कटे हैं और धार्मिक आजिन करते हैं किन्दु कोरुणा के चलते इस बार कोई आजिन नहीं हुआ ऐसे में कॉंग्रेस के पूर सांसत प्रेमचंद गुड़ोर के नितित्व में सावर विधानसवा शेत के जनोध गाव में शिवलिंग वित्रत के गए जहां बड़ी संख्या में कॉंग्रेसी कारकरता वा अनि ग्रामिनों ने काईकरम में भाग लिया साथिपुरे अजनोध गाव में बैंड बाजु के साथ कॉंग्रेसी ने घरगर पहुच कर शेवलिंग वित्रत के और हर हर मादेव घरगर मादेव का नारा लगाया सावेर से सतीश शर्मा के रिपोर्ट यह कोरोनों हमारी के कारण नहीं हो पा रहा है लेकिन हमारे आदरनी प्रेंचंजी गुड़ू जीने हर हर माहादिव और घरगर माहा थे के हर इकुत्तर हजार सीलिंग पावे विधान सभा में वित्रण की जा रहा है प्रेंचंजी धेंड महारी को दूर करने जो प्रदेश में और गाओं में और पूरे विश्व में महामारी कोरोणों से महांकाल रच्छा करें और सभी सावेर की विधान सबा प्रदेश, पुरा प्रदेश, पुरा भारत इस महारी से जूंद रहा है इसके चलते हुए हमारे आदर्नी प्रेमचंजी गुड़ु जी ने हरर महादेव, घरगर महादेव, पुजो तिरलिंग की पुजा सभी बंदू, सभी 36 कूम की चाती कि सभी दर पर रहकर महांकाल की पुजा करें और महांकाल बाबा हमेशा कालों के काल है काल उसका क्या बिगाड़े, जो भक्तो हो महाकाल का क्या कहेंगे, कितने वोट से जीतेंगे, प्रेमचंजी गुड़ु अगर आप इसकर से महनत कर रहे है प्रेम चैन जी गुड्डू तुनाव जीतेंगे और भूद भूद मतों से जीतेंगे और रिकार्ट तोड मतों से जीतेंगे भिस्व में भारत में मध्यपर्देश में इतिहास रचा जाएगा सामेर विधान सब्सक्राइब बार इस आप और इसी पिखत हम महांकाल बाबा की बेंडबाजो के साथ और दूल्दमाके के साथ पूरे गाउं में, अजनोत गाउं में, मांकाल हरर महादेओ के नारफ में साथ, जोती लिए परिचे है, मैं सामर्या पटेल, ग्रामिन जिला धेक्ष यूद कॉंग्रेस